शेमद्धुम रहमडी इसमयापका स्वागत है परमख को बताएंगे गोर्धन पूजन की ब्रत कता गोर्धन पूजा की प्रमपरा द्रौपर यूग से चली आ रही है उससे पुरुफ वरच में इंदर की पूजा की जाती थी मगर भगवान कृष्ण ने गोकुलवासियों को तरक दिया कि इंदर से हमें कोई लावनी प्राप्त होता है वर्षा करना उनका कार है और सिर्फ अपना कारे करता है जबकि गोवर्धन प्रवत गोधन का समवर्धन और स्रच्षन करता है जिससे प्रयावरन भी सुद्ध होता है इसलिए इंदर की नहीं गोवर्धन की पूजा की जानी चीए इसके बाद इंदर ने ब्रजवासियों को भारी वर्षा से डराने का प्रयास किया जबरदस्त बारिश की पर स्री किष्ण ने गोवर्धन परवत को अपनी अंगली पर इस पे उठा ली थी अपनी अंगली पर उठा कर सब इंदर भगवान की शरप्ती गोवर्धन परवत की पूजा करने का विधान शुरू हो लिए और ये परंपरा आज भी जानी है सब व्रजवासी साथ दिन तक गवर्धन परवत की शरण में रहे वापस मैं अपना दौपर में जा रहा हूँ सब व्रजवासी साथ दिन तक गवर्धन परवत की शरण में रहे सुदर्शन चक्र के प्रभाव से व्रजवासी पर एक जल की बूंद भी नहीं पड़ी ब्रह्मा जी ने इंदर को बताया कि प्रिध्र पर स्रिक्रिष्ण ने जर्म ले लिया है उनसे तुम्हारा वैर लेना उजित नहीं है स्रिक्रिष्ण की अवतार की बाद जारकर इंदर देव अपने मुर्कता पर बहुत लच्जित हुए ज़दा भगवान स्रिक्रिष्ण से छमाय आचना मांगी स्रिक्रिष्ण ने साथवे दिन गोवर्धन परवत को नीचे रखकर ब्रजवासीं से अग्या दी कि अब से प्रतिवस को वर्धन पूजा कर अनकुट का परव उल्लास के साथ मनाओ अब ज़रा महत्व आप शॉटकट में सुन लीचिए माना जाता है कि भगवान कृष्ण का इंदर के मान मर्धन की पीछ उदेश यथा कि वर्धन वासी गौधन एवं परियावरन के महत्व को समझे उनकी रख्षा करें आज भी हमारे जीवन में गायों का विसेस मात हुए आज भी गायों के द्वारा दिया जाने वाला दूद हमारे जीवन में बहुत एहम अस्थान रखता है यह तो आज गौधन वरज की छोटी पहाड़ी है किन्तो इसे गिरी राज कहा जाता है अथात परवन्तों का राजन इसे यह महत्व यह ऐसी सग्या इसलिए प्राप्त हुई है क्योंकि यह भगवान कृष्ण के समय का एक मात्र अस्थाई औस्थर अवशेश है उस समय की अमना नदी जहां समय समय पर अपनी धारा बदलती रही हुआ गोवरदन अपने मूल अस्थान पर ही और विचलित रूप में विक्तमान है इसे भगवान कृष्ण का स्वरूप और उनका प्रतीक भी माना जाता है और इसी रूप में इसकी पूजा की जाती है बल्लब सम्प्रदाए के उपास देव श्रीनात जी का प्राकट टस्थल होने के करण इसकी महता और बढ़ जाती है गरग सहिता में इसके महत्व का bonकर्तिय कहा गया है कि गवर्धन पिरवतों का राजा और हरी का पियारा है इसके समान पित्वी और स्वर्ग में कोई दूसरा तिर्थ नहीं है यद्दपी वर्तमान काल में इसका आकार प्रकार और प्राकर्टिक सौंदर पुर्व की अपिक्चा छिंड हो गया है फिर भी इसका महत्व कदापी कम नहीं हुआ है यदि आज के दिन कोई दुखी है तो वर्स बर दुखी रहेगा इसलिए मनुश्य को इस देन पर संद होकर इस उस्सफ को संपुर्ण भाव से मनाना चीए इस दिन असनान से पुर्व दिला भ्यंग अवस से करना चीए तेला भ्यंग मलब तेल लगाना चीए इसे आयू और आरोग्य की प्राप्ति होती है और दुखदारिद्र का नाश होता है इस दिन जा शुद्ध भाव से भगवच्रण में सादर समर्पित संतुस्त प्रसंद रहता है वो वर्स परियंद सुखी और समर्द्ध रहता है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटें दीशिए धन्यवाद